Hi everyone, welcome back to the my channel. My name is Anil. और कैसे हो आप लोग? ये डायलॉग बड़ा फेमस हो गया है कैरी मिनाटी की वजह से। स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ में। ये हमारी सेकंड वीडियो है और इसके अंदर हम देखने वाले हैं हम TypeScript को इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको windows के साथ में बताऊंगा और बाद में मैं आपको लिनक्स के साथ भी बताऊंगा कि आप लिनक्स में आप इसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। बेसिकली मेरे पास वैसे तो लिनक्स सिस्टम है, बट मैं पहले आपको windows का बताऊंगा क्योंकि मोस्टली यूजर जो होते हैं वो windows के होते हैं। ऑलराइट, तो आपको तीन चीज़ें बेसिकली इंस्टॉल करनी होती हैं। सबसे पहले node, npm और आपका TypeScript, ठीक है। तो जैसे ही आपको विंडो के लिए इंस्टॉल करना है ना, तो आपको एक लिंक के ऊपर जाना है। यहाँ पे nodejs की ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे, और डाउनलोड के ऊपर जाना है। मैं आपको लिंक ओपन करके भी दिखा देता हूँ। और यहाँ पे आपको विंडो इंस्टॉलर पे क्लिक करना है, यहाँ से डाउनलोड कर देगा, that's it, ठीक है। उसके बाद में आप node easily install use कर सकते हो। आप ध्यान रखना, चेक कर लेना node -v करके, ये जो सेटअप को आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल करना है। और देख लेना आपका जो node और npm दोनों चल रहे होने चाहिए होते हैं, ठीक है। अगर जब ये वर्जन आपको दिखा देगा that means दोनों चीज़ इंस्टॉल हो गई है और उसके बाद में आपका TypeScript काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। ऑलराइट, और उसके बाद में जस्ट आपको कुछ नहीं करना, उसके बाद में आपको एक कमांड चलानी है और आपकी TypeScript चल जाएगी। क्या कमांड है? Sudo npm install -g। -g का मतलब है ग्लोबली, क्योंकि जब आप TypeScript install करोगे तो स्पेसिफिक किसी एक प्रोजेक्ट के लिए इंस्टॉल नहीं करोगे, पूरे पूरे ऑपरेटिंग सिस्टम में यूज़ करोगे, ताकि एक ही बार आपको इंस्टॉल करनी पड़े, इसीलिए वो हमेशा -g लगाते हैं। और जब आप ध्यान रखिएगा, जब भी आप -g ubuntu या लिनक्स सिस्टम में यूज़ कर रहे हो तो आपको sudo लगाना पड़ेगा, windows में आपको sudo लगाने की जरूरत है नहीं बेसिकली, ठीक है। और यहाँ पर लिखना है आपको TypeScript और आपको एंटर कर देना है। पासवर्ड मांगा इसने, मैंने पासवर्ड भर दिया, windows में पासवर्ड मांगता ही नहीं है। और ये जस्ट इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया, ये देख सकते हो कि ये इंस्टॉल हो गया। अब आपको क्या चेक करना है, आपको चेक करना है tsc -v, ठीक है। और ये देख सकते हो इसका जो लेटेस्ट वर्जन है 3.9.5 वो इंस्टॉल हो गया है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा मैंने आपको लिंक वगैरह बताए थे, मैंने आपको windows के बताए थे। अगर ubuntu पे करना है आपको तो सबसे पहले आपको अपडेट करना पड़ेगा, अपडेट्स लेना पड़ेगा apt -get का, और बाद में आपको nodejs और npm install करने पड़ेंगे। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है ना, तो ये लिंक, ये सारी सारी चीज़ें, ये वाले कमांड्स और ये वाली कमांड सारी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहाँ से देख सकते हो। और ये वाला लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, यहाँ पे एक एक चीज़ बता रखी है, यहाँ से आप कर सकते हो। अब आप ये बोल रहे हो कि यार मैं nodejs को ना सारे सारे इंस्टॉल करके क्यों नहीं बताता। देखो दो सिस्टम के अंदर बताऊंगा, node भी npm भी, तो काफ़ी लेंथी वीडियो हो जाएगी। और मेरे हिसाब से TypeScript की वीडियो के अंदर nodejs को इंस्टॉल करना बताना कोई वर्थ it वाली चीज़ है नहीं, आप लोग भी समझ सकते हो। इसीलिए मैंने आपको जस्ट TypeScript के लिए कमांड बताई है, ठीक है। और TypeScript मैंने बता दीजिए, चेक टेस्ट करने के बाद नेक्स्ट वाली वीडियो होगी, उसके अंदर हम हमारा फर्स्ट प्रोग्राम बनाएंगे। तो कुछ कंफ्यूजन है आपको तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Bye bye, take care.